नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास semiconductor integrated layout design act 2000, जिनको कि हम चिप या माइक्रोचिप भी कह सकते हैं लेमैन लैंग्वेज में। जहां तक बात है दोस्तों सेक्शन की, तो इस एक्ट की छियानवे सेक्शन है, यानी कि नाइनटीन सिक्स सेक्शन है, और चैप्टर जो है वो है टेन। भारत के राष्ट्रपति की सहमति या असेंट इसको मिली थी फोर्थ सितंबर 2000 और ये पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट है विदाउट एनी रिजर्वेशन। जहां तक फ्रेंड इसके लागू होने की या कमिंग टू फोर्स है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे कि मैंने कहा कि एक्ट जो है वो 2000 का है, पर इसका जो पहला इंप्लीमेंटेशन हुआ था वो सेक्शन थ्री एंड फाइव का हुआ था, जो कि एक पाँच दो हज़ार चार को हुआ था। इसका सेकंड इंप्लीमेंटेशन जो था वो एक पाँच दो हज़ार ग्यारह को हुआ और उसकी जो ग्रुप ऑफ सेक्शन है वो आपकी स्क्रीन पर है। और उसके बाद फिर 2014 में भी इसका एक इंप्लीमेंटेशन हुआ जिसकी ग्रुप ऑफ सेक्शन जो है वो आपके सामने है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जो एक्ट है वो जो है 2000 का है, उसका फर्स्ट इंप्लीमेंटेशन 2004 का है, उसके बाद 2011 का है और उसके बाद 2014 का है। और इसकी अभी कुछ और सेक्शन है जिनको मुझे लगता है कि अभी इंप्लीमेंटेशन नहीं किया गया है उनका, जो कि आपकी स्क्रीन पे है। अब दोस्तों अगर हम बात करें सेमीकंडक्टर की या इंटीग्रेटेड सर्किट की या चिप या माइक्रोचिप, आप कुछ भी कह लिए इन सब की, तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। रेडियो से लेके ऊपर सैटेलाइट तक जितनी टेक्नोलॉजी है उसमें कहीं ना कहीं जो semiconductor integrated circuit layout designing जो है वो काम आती है। और आने वाले टाइम में इसको और रिफाइंड किया जाएगा और इसको और एडवांस बनाया जाएगा नैनो टेक्नोलॉजी के जरिए। पर अगर जनरली हम कहें कि हमारे इर्द गिर्द की जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं या जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से भरी हुई दुनिया है, उसमें कहीं ना कहीं Semiconductor Integrated Circuit जो होते हैं उनके बिना वो नहीं चल सकती। अब इनकी इंपॉर्टेंस एक हिसाब से देखा जाए तो आज के युग में बढ़ गई है, क्योंकि जो मोबाइल टेक्नोलॉजी है, ये जो हमारे पास मोबाइल है, इसमें इनका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और मोबाइल की जो मार्केट है वो भी बिलियन ट्रिलियन डॉलर की है, बहुत ज़्यादा बड़ी है। और इसकी जो इंडस्ट्री है सेमीकंडक्टर की या इंटीग्रेटेड सर्किट की, वो भी बिलियन ट्रिलियन डॉलर की है, वो ईजिली एस्टेब्लिश नहीं हो पाती है। और अगर आज हम देखें तो इसमें चाइना और ताइवान जो है वो बहुत ज़्यादा एडवांस कर चुके हैं। हम नहीं कर पाए, क्यों नहीं कर पाए? उसका कारण ये है क्योंकि आपने देखा कि हमारा लॉ बना था 2000 में, फिर उसकी फर्स्ट इंप्लीमेंटेशन 2004 में हुई, उसकी सेकंड इंप्लीमेंटेशन 11 में हुई, फिर 14 में हुई, और अभी भी कुछ सेक्शन है जिनकी इंप्लीमेंटेशन नहीं हुई है। तो ये है कि delay in the policy, delay in the project, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है हमारा पिछड़ जाने का मोबाइल चिप, माइक्रोचिप या सेमीकंडक्टर की जो इंडस्ट्री है उसको इम्प्लांट करने में। और ये बहुत ही ल्यूक्रेटिव है, यानी कि बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। तो इस लिहाज से देखा जाए कि आईपीआर यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो है उसमें अगर देखा जाए तो आज ये सबसे ज़्यादा पैसा जनरेट करने वाली इंडस्ट्री है। जहाँ तक बात है दोस्तों सेमीकंडक्टर का ओरिजिनेशन की, ये कहाँ हुए हैं, इसकी हिस्ट्री क्या है, तो इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो इंग्लैंड में था। एक जो साइंटिस्ट थे, रडार साइंटिस्ट, उन्होंने कोशिश की, पर उनकी कोशिश जो थी वो कुछ हद तक ही कामयाब हुई, पूरी तरह से नहीं। उसके बाद दो साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे जो कि यूएस के थे, जिन्होंने कि इंडिपेंडेंटली इनको मैन्युफैक्चर किया था इंटीग्रेटेड सर्किट को। यानी कि पहला जो इंटीग्रेटेड सर्किट या सेमीकंडक्टर कह लीजिए आप या चिप कह लीजिए, वो किसने डेवलप किया था? वो यूएस के साइंटिस्ट ने किया था। और जैसे कि मैंने पहले कहा कि ये जो इंडस्ट्री है ये बहुत ज़्यादा पैसा जनरेट कर रही है और आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा पैसा जनरेट करेगी। तो इस हिसाब से ये जो इंडस्ट्री है इसकी प्रोटेक्शन और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और इसमें जैसे मैंने आपको कहा था कि इसमें स्किल यानी कि आपके बहुत इंटेलेक्चुअल लोग लगते हैं, इसमें इंडस्ट्री की जो एस्टेब्लिशमेंट है वही करना जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। उसमें बिलियन ट्रिलियन डॉलर्स जो है वो खर्च किए जाते हैं और उसका जो बेनिफिट है वो भी उससे कई गुना मिलता है। नो फ्रेंड, अब बात करें अगर इंटरनेशनल एरिया की तो वहाँ पर इनकी क्या सिचुएशन रही है। तो इसमें एक तो ट्रीटी है, दूसरा एग्रीमेंट है। ट्रीटी जो है उसको treaty on intellectual property in respect of integrated circuit के नाम से जाना जाता है, जो कि 1989 में वाशिंगटन में कंडक्ट की गई थी, पर ये इन्फोर्स नहीं है, यानी कि इसको लागू नहीं किया जा सका है अभी तक। और दूसरा है हमारे पास एग्रीमेंट यानी कि ट्रिप्स एग्रीमेंट। तो सबसे पहले हम जो ट्रीटी हुई है वाशिंगटन में उसको अगर एनालाइज करें तो जैसे मैंने आपको कहा कि ये इंप्लीमेंट तो नहीं की गई है। और फर्दर अगर बात करें इस ट्रीटी की तो इसमें जो इंटीग्रेटेड सर्किट है या सेमीकंडक्टर है उनकी प्रोटेक्शन की बात की गई है, और साथ ही साथ ओरिजिनलिटी और नोवेल्टी यानी कि वो मौलिक होना चाहिए और वो नई इन्वेंशन की तरह होना चाहिए जैसे कि पेटेंट में होता था। और ये कहा गया कि इन दो चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया जाए। और फर्दर इसमें कहा कि इसको एक्सप्लॉइट भी किया जाए, यानी कि इस तरह के जो प्रोटेक्टेड सर्किट हैं उनसे बेनिफिट भी डिराइव किया जाए, और अगर कोई उसका अनऑथराइज्ड यूज़ कर रहा है तो उसको भी रोका जाए और उस पर भी जो है कार्रवाई की जाए। साथ में जो ट्रीटी पार्टीज़ हैं यानी कि जो भी इस ट्रीटी की पार्टीज़ हैं वो एक दूसरे के देशों में जहां से कोई इंटीग्रेटेड सर्किट नया बनता है, सेमीकंडक्टर नया बनता है, तो वो एक दूसरे का सम्मान करें, यानी कि उसको वायलेशन ना करें एक दूसरे की। और इसे लेके जो कंट्री ऑफ ओरिजिनेशन है यानी कि यहाँ से वो आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट या सेमीकंडक्टर बन रहा है वो भी अपना जो लॉ बनाए डोमेस्टिक लेवल पर उसकी प्रोटेक्शन के लिए और रेमेडी भी अवेलेबल करवाए इफेक्टिव। बट अगेन मैं ये मेंशन कर रहा हूँ कि ये ट्रीटी जो है वो इंप्लीमेंट नहीं है, यानी कि ये लागू नहीं हुई है। नेक्स्ट चलते हैं ट्रिप्स एग्रीमेंट। ट्रिप्स एग्रीमेंट ने दोस्तों जो इंटीग्रेटेड सर्किट है या सेमीकंडक्टर के लिए और डिजाइन है उनके प्रोटेक्शन की बात तो की ही की, साथ ही साथ वर्ल्ड लेवल पे उसका जो लॉ है उसको यूनिफॉर्म करने की कोशिश की गई और इसका इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा बाकी कंट्रीज के लॉ में इंक्लूडिंग इंडिया, जिसमें कि जो ये लॉ बनाया गया वो ट्रिप्स एग्रीमेंट के बाद ही बनाया गया। Now last में बात करते हैं दोस्तों इंडिया की। तो इंडिया जो था वो ट्रिप्स एग्रीमेंट का सिग्नेटरी था, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं, और उसी का नतीजा है ये एक्ट, यानी कि इंडिया को ये एक्ट बनाना पड़ा। हालांकि उसका इंप्लीमेंटेशन जो है वो बहुत ही पुअर हुआ, जिसके की नतीजे हम आज भुगत रहे हैं कि हम जो है जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग है उसके इंपोर्टर तो हैं पर उसके मैन्युफैक्चर अभी तक नहीं है। हालांकि अभी कुछ इनिशिएटिव उसमें लिए गए हैं जिसके लिए कि इंडिया जो है वो ताइवान के साथ टाई अप कर रहा है। इन फ्यूचर हमें कुछ अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। धन्यवाद।